जब भी हम लोग बात करते हैं best mutual fund scheme to invest in 2024 या best ETFs to invest in 2024, यहाँ पर हमारे सामने बहुत ही लिमिटेड ऑप्शंस होते हैं जहाँ पर ज्यादातर लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब ज्यादातर लोगों का प्रीफरेंस होता है Sensex 30 plan, Nifty 50 index plan, Nifty next 50 plan, Nifty 100, Nifty 200 ऐसे किसी इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं या तो किसी पर्टिकुलर सेक्टर से रिलेटेड म्यूचुअल फंड या ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब जनरली अगर आप लोग इन सारे म्यूचुअल फंड की स्कीम में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो सेंसेक्स का प्लान हो या निफ्टी का प्लान हो, अगर आप लोग इन म्यूचुअल फंड की स्कीम या ईटीएफ की स्कीम में इन्वेस्टमेंट करते हैं तब आपको लॉन्ग टर्म में 12 टू 13% सीएजीआर के रिटर्न्स मिलते हैं, जो कि एक लेवल पर देखा जाए तो काफी सही है। लेकिन आज की ये वीडियो सबसे खास होने वाली है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे इंडेक्स फंड के बारे में बताने वाला हूं जहां पर आप लोग निफ्टी 50 या इंडेक्स म्यूचुअल फंड के कंपैरिजन में 10% के आसपास ज्यादा रिटर्न्स कमा सकते हैं। मतलब कि आपके इन्वेस्टमेंट के पोर्टफोलियो पर 10% के रिटर्न्स एडिशनल मिलेंगे। अब अपने माइंड में ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट मत करना, मैं आपको बताता हूं कौन सी स्कीम है। आज के इस वीडियो में मैं आपको smart beta mutual fund scheme के बारे में बताने वाला हूं जहां पर अलग-अलग फैक्टर्स के बेसिस पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है। मतलब कि ये एक ऐसी म्यूचुअल फंड की स्कीम है जहां पर स्पेसिफिक फैक्टर के बेसिस पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर ये फैक्टर्स हो सकते हैं वोलेटिलिटी, वॉल्यूम, शेयर प्राइस और ग्रोथ प्रोस्पेक्ट, और यहाँ पर अल्फा और मोमेंटम जैसे फैक्टर्स भी इंक्लूड होते हैं। तो इन्हीं सारे बेसिस पर ये म्यूचुअल फंड की स्कीम में इन्वेस्टमेंट किया जाता है। और आज के इस वीडियो की स्कीम में मैं आपको बताने वाला हूं nifty 200 momentum 30 index के बारे में। अब जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि ये मोमेंटम इंडेक्स है, तो यहाँ पर उन कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा जहां पर मोमेंटम सबसे ज्यादा होगा। तो चलिए इस वीडियो को भी हमेशा की तरह शुरू से शुरू करते हैं। आप लोगों ने मोमेंटम ट्रेडिंग के बारे में तो सुना होगा। मोमेंटम ट्रेडिंग एक ऐसी ट्रेडिंग है जहां पर शेयर मार्केट में होने वाले स्टॉक के मोमेंटम का फायदा उठाया जाता है। जिस कंपनी के शेयर में मोमेंटम ज्यादा होता है वहां पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है और इसी तरीके का इस्तेमाल करके, इसी स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करके प्रॉफिट बुकिंग की जाती है। लेकिन मोमेंटम ट्रेडिंग इस वाले म्यूचुअल फंड की स्कीम के कंपैरिजन में काफी ज्यादा रिस्की है। बेसिकली इस म्यूचुअल फंड की स्कीम में भी मोमेंटम स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया जाता है और उन सारे कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया जाता है जहां पर मोमेंटम बढ़ता हुआ दिखाई देता है। अब देखो इस इंडेक्स फंड का नाम क्या है, nifty 200 momentum 30 index. मतलब कि यहाँ पर निफ्टी की टॉप 200 कंपनीज में से सबसे ज्यादा जिसमें मोमेंटम होता है उन 30 कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया जाता है और ये इंडेक्स फंड क्रिएट किया जाता है। अब मोमेंटम 30 का मतलब होता है कि आपको इस इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट करके 30 कंपनीज का एक्सपोजर मिलेगा जहां पर वोलेटिलिटी सबसे ज्यादा होगी। बेसिकली यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने का एक रूल है और ये रूल क्या कहता है, ये रूल कहता है बाय हायर सेल हाईएस्ट। मतलब कि उस टाइम पीरियड में इन्वेस्टमेंट करना जब कंपनीज के शेयर्स की प्राइस ग्रो करते जाती है और उन कंपनीज के शेयर्स की प्राइस जब पीक पर पहुंच जाती है तब उन कंपनीज के शेयर्स को सेल करके प्रॉफिट बुकिंग किया जाता है। I hope कि अभी तक की वीडियो में आपको यह आइडिया लग चुका है कि ये इंडेक्स फंड क्या है। तो इस इंडेक्स फंड की हर एक चीज के बारे में इन डिटेल में डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस म्यूचुअल फंड के रिटर्न्स को ऑब्जर्व करते हैं। अगर आप लोग इस इंडेक्स फंड की स्कीम को अलग-अलग इंडेक्स फंड के साथ कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि nifty 200 momentum 30 index ने 2000 से लेकर 2024 के बीच में सबसे ज्यादा रिटर्न दिए हैं। अब जैसे कि आप लोग निफ्टी 50 की परफॉर्मेंस को देख सकते हैं, इसने 2005 से लेकर आज तक 14.7% CAGR ग्रोथ दिखाई है। निफ्टी 100 ने 50% CAGR से ग्रो किया है, निफ्टी 200 ने 14.8% CAGR ने ग्रो किया है, निफ्टी 100 लो वोलेटिलिटी इंडेक्स ने भी 18.4% CAGR से ही ग्रो किया है। लेकिन अगर nifty 200 momentum 30 index की बात की जाए तो ये इंडेक्स की वैल्यूएशन 21% CAGR से ज्यादा निकल कर आती है। और सिमिलरली अगर आप लोग एज ऑफ मार्च 2024 की परफॉर्मेंस को देखेंगे, वन ईयर से लेकर लॉन्ग टर्म की परफॉर्मेंस को देखेंगे, तब भी यहाँ पर रिजल्ट यही आएगा कि nifty 200 momentum 30 index ने अट्रैक्टिव रिटर्न्स दिए हैं as compare to each and every indexes. अब जैसे कि आप लोग यहाँ पर निफ्टी 50 मोमेंटम 200 इंडेक्स को देख सकते हैं, यहाँ पर निफ्टी 50 लो वोलेटिलिटी 30 इंडेक्स भी है और निफ्टी 200 भी है और निफ्टी 100 और निफ्टी 50 भी है। अगर आप लोग इन सारे इंडेक्सेस को देखेंगे तो सबसे लो परफॉर्म किया है निफ्टी 50 ने। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, ये एक नेगेटिव पॉइंट है। एज अ बिगनर अगर आप लोग निफ्टी 50 के इंडेक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होता है। लेकिन जैसे जैसे आपके इन्वेस्टमेंट का अमाउंट ग्रो करता है, आपका एक्सपीरियंस ग्रो करता है, वैसे वैसे आपको आपके इन्वेस्टमेंट के पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना होता है अलग अलग म्यूचुअल फंड की स्कीम में या अलग अलग इंडेक्स फंड की स्कीम में इन्वेस्टमेंट करके। इसके अलावा अगर आप लोग एवरेज रोलिंग रिटर्न को भी देखेंगे तो इस इंडेक्स फंड के एवरेज रोलिंग रिटर्न भी ज्यादा है, standard deviation of rolling return भी ज्यादा है और इसी के साथ साथ रिटर्न रिस्क का रेशियो भी सबसे ज्यादा है। तो एज ए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर अगर आप लोग इस इंडेक्स फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके इन्वेस्टमेंट के पोर्टफोलियो पर मल्टी बैगर रिटर्न जनरेट होंगे। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि आपको इन्वेस्टमेंट कब करना है। अगर आप लोग इस इंडेक्स फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर आप कब इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ये मायने नहीं रखता है। अब जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आप लोग रैंडमली किसी भी दिन इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको ज्यादा रिटर्न मिलेंगे एज कंपेयर टू जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर होगा, क्योंकि जब भी मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर होता है तो यहाँ पर आपको कंपैरेटिवली कम रिटर्न्स दिखाई देते हैं। अब इसके पीछे का रीजन यह है कि जब भी मार्केट आउट परफॉर्म करता है या अपने ऑल टाइम हाई के लेवल को टच करता है तब एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद में मार्केट में करेक्शन आता है और स्टॉक मार्केट में कंपनीज के शेयर्स की वैल्यूज कम होने लगती हैं। और इसी एक रीजन की वजह से मोमेंटम 200 इंडेक्स में आपको ऑल टाइम हाई मार्केट पर इन्वेस्टमेंट करने पर थोड़े से कम रिटर्न्स दिखाई देंगे। अगर इस इंडेक्स के वेटेज की बात की जाए तो यहाँ पर 30 कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करने का एक्सपोजर होता है, जैसे कि नाम से पता चलता है। अब ये 30 कंपनी के शेयर्स हैं जहां पर इन्वेस्टमेंट किया गया है इस इंडेक्स के अंडर। अगर आप लोग इस इंडेक्स फंड के एक्सपोजर को देखेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि इस इंडेक्स फंड में इस इंडेक्स फंड में काफी सारे सेक्टर्स पर एक्सपोजर ज्यादा है निफ्टी 50 के कंपैरिजन में। और अगर आप लोग बेंचमार्क के डिफरेंस को कंपेयर करेंगे तो ये वैल्यूएशन भी अट्रैक्टिव दिखाई देती है। अगर आप लोग इस इंडेक्स को ध्यान से देखेंगे तो पता चलेगा कि nifty 200 momentum 30 index में टेक्सटाइल और आईटी सेक्टर की कंपनीज में इन्वेस्टमेंट नहीं किया गया है। इस इंडेक्स फंड में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इस इंडेक्स फंड के की फैक्टर्स के बारे में जान लो। अब जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि इस वाले इंडेक्स फंड में 30 कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं जो कि मोमेंटम के बेसिस पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है और nifty 200 की टॉप परफॉर्मिंग कंपनीज होती हैं। अगर किसी पर्टिकुलर स्टॉक में 50% से ज्यादा का मोमेंटम दिखाई देता है पास्ट सिक्स मंथ में, तो उस शेयर में इन्वेस्टमेंट करने का कंसिडरेशन किया जाता है और उस पर्टिकुलर कंपनी का मोमेंटम एक की फैक्टर है। अगर इसके वेटेज और कैपिंग की बात की जाए तो 5% अपर और 5% lower free float market cap को देखा जाता है। इसके बाद इस पोर्टफोलियो के रिव्यूज की बात की जाए तो इस पोर्टफोलियो का रिव्यू साल में दो बार होता है, मतलब कि जून और दिसंबर के क्वार्टर में इस पोर्टफोलियो का रिव्यू होता है और रिक्वायर्ड चेंजेस किए जाते हैं। पर्सनली मेरा ओपिनियन तो यह कहता है कि मोमेंटम इंडेक्स होने की वजह से यहाँ पर जो इंडेक्स की वैल्यूएशन है, रिव्यू है, वो थ्री मंथ्स में एक बार करना ही चाहिए। और अगर इस इंडेक्स फंड का रिव्यू तीन मंथ में एक बार होता है तो यहाँ पर रिटर्न्स के इंक्रीज होने के काफी ज्यादा चांसेस होते हैं। Last but not the least, risk factor को भी ऑब्जर्व करना काफी ज्यादा जरूरी है। अब मोमेंटम इंडेक्स होने की वजह से यहाँ पर रिस्क फैक्टर सबसे ज्यादा होता है। स्टार्टिंग में हम लोगों ने जितने भी इंडेक्स फंड को कंपेयर किया है उन सभी इंडेक्स म्यूचुअल फंड के कंपैरिजन में यहाँ पर रिस्क ज्यादा होता है, क्योंकि higher the risk higher the return वाला फॉर्मूला यहाँ पर भी फिट बैठता है। हम लोगों ने देखा था कि इस इंडेक्स म्यूचुअल फंड ने 21% से ज्यादा के सीएजीआर ग्रोथ को दिखाया है और जैसे कि आप लोग इस वाले ग्राफ को देख सकते हैं, ये ग्राफ लॉन्ग टर्म में इस इंडेक्स म्यूचुअल फंड के रिस्क को देखता है। अब जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि इस इंडेक्स फंड की रिस्क सबसे ज्यादा थी, लेकिन 2021 के पैंडेमिक के बाद से यहाँ पर जो रिस्क कैटेगरी है वो थोड़ी सी कम हो चुकी है। यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने का रिस्क कंपैरेटिवली कम हो चुका है, तो आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर आपको रिस्क थोड़ा सा हाई कंसिडर करना है क्योंकि एक हैवी रिस्क वाला इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है। अब इस इंडेक्स फंड के कंपैरिजन में निफ्टी फिफ्टी में रिटर्न ज्यादा दिखाई देते हैं क्योंकि वहां पर रिस्क कम है। लेकिन अगर आप अपने इन्वेस्टमेंट के पोर्टफोलियो को क्रिएट करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, मतलब कि अगर आप लोग तीन साल से ज्यादा के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बेस्ट हो सकता है। सबसे पहले आप लोग इस इंडेक्स के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और आप लोग ऐसा करने के लिए इन पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड की स्कीम को कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा सेकंड ऑप्शन आता है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स यानी कि ईटीएफ का, और करंटली मार्केट में इस इंडेक्स का ईटीएफ भी अवेलेबल है। और by the way smart beta index की बात की जाए तो यहाँ पर दो चार इंडेक्स और आते हैं जिसके बारे में मैं आपको अपकमिंग वीडियोस में बताऊंगा। बाय द वे इस इंडेक्स फंड को लेकर आपका ओपिनियन क्या कहता है, let us know in the comment section. अगर आपको आज की इस वीडियो का कंटेंट वैल्यूएबल लगा है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.